आखिर और कितने कश्मीरी पंडितों की हत्या आखिर और कितने बेगुनाहों के खून से लाल होगी घाटी आखिर कब थमेगा ये मौत का सिलसिला आखिर कब तक अपनों के खोने का दर्द आंसूं के सलाब में तब्दील होगा गुसा सडकों पर उबल रहा है सवाल अब विरोध प्रोगेशन में तब्दील हो गए कश्मीर में आतंकियों की टार्गेट किलिंग का शिकार एक और कश्मीरी पंडित हुआ है दक्षन कश्मीर के शोपिया जिले में कश्मीरी पंडित पर फाइरिंग कर दी गई इस से वे गंभी रूप से घायल हो गए उन्हें अस्पताल में भरती कराया गया जहां डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोशित कर दिया चुनच इंसिडेंट हुआ है एक अनपॉसरी इंसिडेंट हुआ है वारबार फार फेश इंसिडेंट कर दिया अलबसलिया है तो से बडाबसली इव इन्हे और थन सीसिडेंट कर दो स्कूरेटिटी तो यहां पर थी एक हमारा जो गार लगा हुआ है इसमें हम लोग देख रहे हैं कि इसका रीजन क्या है क्योंकि वह स्कूटर से उनके किसी अपने जान पहचान के साथ ही स्कूटर से बाहर गये हुए थे और वो स्कूटर से लोटे थे वह अकेले नहीं थे व पुरन कृष्ण भट पर उस वक्त हमला हुआ जब अपने घर से निकल कर से बागान जाने वाले थे तभी तो आतंकी बाइक से आए चश्मदीत बताते हैं कि बाइक सवार आतंकी पुरन कृष्ण भट का इंपजार कर रहे थे घर से बाहर वाली सड़क पर आते ही आतंकी ने गोलियों की पॉच्छार कर दी और हमला कर फरार हो गए तो यहां तो यह पहुँच गया बस पीछे से उसको फैर पास है नहीं पता नहीं हमने सिर्फ टावास देखा है इसकी एज खोतिफाई होगी कश्मीर के आतंकी संगठन कश्मीर फ्रिडम फाइटर ने हमले की जिम्मदारी लिये पुरन भट की हत्या के बाद परिवार गमगीन कश्मीर घाटी में टागेटिट किलिंग्स का सिलसला लगातार जारी है आज भी एक मासूम कश्मीरी पंडित की हत्या आतंगवादियों ने दक्षण कश्मीर के शोपया जिले में कर दी पूरण कृषिन भट नामक के कश्मीरी पंडित अपने बाग में जा रहा था जब अचानक आतंगवादियों ने उस पर गोलिया चलाई और उसकी हत्या कर दी अब इसके बाद यहाँ जम्मू में कश्मीरी पंडित समुदाई में आक्रोश है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कश्मीरी पंडित समुदाई की जो सरकारी करमचारी है जो की कश्मीर घाटी से कुछ महीने पहले पलाइन करके आ गए थे यह पिछले 150 से ज्यादा दिनो कि हाँ पर धरने पर बैठें आज उन्होंने अपना प्रदर्शन उग्र कर दिया है इस अत्यकांड के बाद से जम्मू कश्मीर में सबरदस्त गुस्सा है कश्मीरी पंडित पाकिस्तान के खिलाफ नारिबाजी कर रहे है और अब हर कश्मीरी पंडित की हत्या का बदला ल अब कडी निंदा नहीं अब प्रशासन को जागना पड़ेगा और ये इंशोर करना पड़ेगा जो उगर वात का ये नंगा नाच वहाँ पर पितने कहीं सालों से चल रहा है और हमारे बाई बैनों की निर्म मत्या की जारी है ये एकी तरीके से बंद होगी सरकार को सक से सक कदम उठाने पड़ेंगे और जो उनके sympathizers उनके पीछे हैं उनको भी एक्सकोज पड़ना पड़ेगा आखिर कितने राहूल बट कितने पूरन जी बट कितनी रजनी बालाओं को हम खोएंगे अब ये बरदास के बाहर है सरकार को इसका संग्यान लेना पड़ेगा कश्मीर में कश्मीरी पंडितों और गैर कश्मीरियों पर आतंकी हमले का सिलसिला नहीं थम रहा है इस महीने साथ तारीक को श्रीनगर में दीपक चन नाम के शक्स की हत्या कर दी गई पाच अक्टूबर को श्रीनगर में ही माकनलाल बिंदुरू नाम के कश्मीरी पंडित को आतंकियों ने मार डाला सोला अगस्त को शोपिया में ही सुनील कुमार भट की भी हत्या कर दी गई थी आठ जून को श्रीनगर में सरपंच अजय पंडिता की हत्या कर दी गई थी बारा मई को बढ़ गाम में देशत गर्दों ने राहूल भट को माँ डाला थी और अब शोपिया में पुरन कृष्ण भट की हत्या कर दी गई शोपिया में आतंक्यों की नई साज़िश को लेकर पाकिस्तान के खिलाफ जबरदस्त गुस्सा है वो खलाहट के अंदर आकर फरस्टेशन और डिस्पिरेशन में ये साज़िश की गई है जो जो भी शोपियान के अंदर कश्मीरी पंडित नौजवान के उपर कियेगे हमले में शामिल हैं वो नहीं बक्षे जाएंगे सेना और पुलिस ने चारों तरफ कॉड़न कर दिया है बहुत जल्द ये सारे आतंकवादी जमीत दोस हो जाए शोपिया में पुरन कृष्न भट की हत्या के बाद सुरक्षा एजिंसियां अलट हो गई हमलावरों को सबक सिखाने के लिए आपरेशन चलाए जा रहा है जम्बु ससुनील जी भट के साथ अश्रवानी श्रीनगर आज तक